तो आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ हाल ही में नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई एक हिंदी स्पाई थ्रिलर फिल्म। इस फिल्म का नाम है ulajh और फिल्म के लीड रोल में है jahnvi kapoor, गुलशन देवैया। कहानी काफी इंटरेस्टिंग है जो आपको पसंद जरूर आएगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को भी लाइक कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो मूवी की शुरुआत में हम सुहाना भाटिया को देखते हैं जो आईएफएस ऑफिसर है। फिलहाल वो एक मीटिंग के लिए काठमांडू आई हुई है और इंडिया और नेपाल के बीच समझौते के बारे में इन लोगों के बीच बातचीत हो रही थी, जिसमें सुहाना इस मीटिंग को बहुत अच्छी तरीके से हैंडल कर लेती है। ये देखकर भारत के एम्बेसडर सोलंकी सुहाना की बहुत तारीफ भी करते हैं। यहाँ हमें ये पता चलता है कि सुहाना का फैमिली बैकग्राउंड पॉलिटिक्स से भरा हुआ है। उसके पिता भारत के एम्बेसडर रह चुके हैं और दादाजी का नाम सिविक्स की किताबों में लिखा जाता है। मीटिंग खत्म होने के बाद सुहाना को डेप्यूटी हाई कमीशन का पोस्ट दे दिया गया था, जिसके लिए उसे लंदन पोस्टिंग की जाती है। ये खबर सुनकर परिवार के सभी लोग काफी खुश हो गए थे, लेकिन सुहाना के पिता धनराज भाटिया अपनी बेटी की तरक्की को देखकर बिल्कुल भी खुश नहीं थे, क्योंकि उसके पिता का कहना है कि इतनी कम उम्र में किसी को इतनी बड़ी पोस्ट नहीं दी जाती है। लेकिन सुहाना बताती है कि उसके काम के वजह से उसे ये पोस्ट मिला है। इधर पाकिस्तान में हम देखते हैं कि पाकिस्तान के नए प्राइम मिनिस्टर को नियुक्त किया जाता है जिसका नाम शहजाद आलम है और इंडिया और पाकिस्तान के बीच वो दोस्ती का रिश्ता बढ़ाना चाहते हैं। इसलिए टेररिस्ट यासिन मिर्जा को, जो कि दिल्ली हमले में शामिल था, उसे भारत को लौटाना चाहते हैं। इसके बाद हम यासिन मिर्जा को देखते हैं जो परिवार के साथ अपने बच्चे का जन्मदिन मना रहा था। तभी वहां पर पाकिस्तान की पुलिस आ जाती है, उसे गिरफ्तार करके चली जाती है क्योंकि उसे इंडिया वापस भेजना जो था। इधर सुहाना डेप्यूटी हाई कमीशन का पोस्ट संभालने के लिए लंदन चली जाती है और वहां उसे प्राइवेट ड्राइवर मिलता है जिसका नाम सलीम सैयद है। सलीम सुहाना को एयरपोर्ट से रिसीव करता है और उसे बताता है कि आप इस शहर में नए हो और इसीलिए आपको किसी चीज़ की ज़रूरत पड़े तो आप मुझे बता सकती हैं। सुहाना अपने ऑफिस पहुंचती है और वो देखती है कि वहां पर अधिकतर रॉ के ऑफिसर्स वहां पर काम करते हैं। सुहाना कुछ लोगों के साथ मुलाकात करती है और वहां एम्बेसडर काजी से भी वो मिलती है और वो लोग बताते हैं कि भारत में हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर्स मैन्युफैक्चरिंग करके इसका मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट बहुत कम हो गया है और ये आइडिया सुहाना का ही था, इसीलिए वो सभी लोग उसे शाबाशी दे रहे थे और उन लोगों की बात रॉ ऑफिसर्स सबीन और जेकब सुन लेते हैं। सबीन को लग रहा था कि ये पोस्ट उसे मिलने वाला है, लेकिन सुहाना को इस पोस्ट में देखकर वो सुहाना से ठीक से बात भी नहीं करता। सुहाना अपने गेस्ट के साथ बातें कर रही थी, तभी वहां उसे मिलने के लिए एक आदमी आता है जो कि एम्बेसी के होटल में शेफ का काम करता है। उसका नाम है नकुल शर्मा। नकुल एक मशहूर शेफ है और वो पहले ओसाका के एक होटल में काम करता था और वो अभी यहाँ नया नया आया है। दोनों रात के समय जब अपने घर जा रहे थे, सुहाना नकुल के साथ घूमने के लिए निकल जाती है क्योंकि वो शहर में नहीं थी और पहली बार किसी के साथ वो अच्छे से बात कर रही थी। दोनों एक दूसरे के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करने लगते हैं और धीरे धीरे करके दोनों एक दूसरे को पसंद भी करने लगते हैं और दोनों बहुत ज़्यादा क्लोज रिलेशनशिप में आ गए थे। फिर एक दिन सुहाना अपने सीनियर्स और फ्रेंच ऑफिशियल के साथ मीटिंग कर रही थी, तभी वहां पर नकुल आ जाता है उसे मिलने के लिए। सुहाना जब उससे मिलने के लिए जाती है, नकुल उसे एक वीडियो दिखाता है और ये वही वीडियो है जब वो दोनों आपस में इंटीमेट हो रहे थे। ये देखकर सुहाना शॉक में आ गई थी।
नकुल बताता है वो एक मिशन में है और वो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर्स के पेपर्स लाने के लिए कहता है, क्योंकि ये पेपर्स वो अपने बॉस को देने वाला था जिसके लिए वो काम करता है। फिर वहाँ पर एम्बेसडर काजी उनके सामने आ जाते हैं और नकुल उन दोनों के सामने नाटक करने लगता है, कहता है कि सुहाना मेरी बहन है और इसीलिए वो उसे मिलने के लिए आया था। यहाँ काजी बताते हैं सुहाना के पिता को यूनाइटेड नेशन के प्रेसिडेंट के लिए नियुक्त किया गया है। ये कहकर काजी वहाँ से चले जाते हैं। जेकब उन दोनों को बातें करते हुए देख लेता है। नकुल सुहाना को बहत्तर घंटे का समय देता है हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर्स के पेपर्स लाने के लिए, नहीं तो वो ये वीडियो लीक कर देगा। सुहाना को अब कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करेगी। इधर रावल काजी को बताता है कि प्राइम मिनिस्टर का ऑर्डर आया है कि 15 अगस्त में होने वाले सभा में पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को इनविटेशन दिया जा रहा है और दिल्ली में हुए बम धमाके के पीछे यासिन मिर्जा को भी वो लोग इंडिया को सौंपने वाले हैं। यहाँ पाकिस्तान में हम देखते हैं कि पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर कहते हैं कि अगर हम यासिन मिर्जा को इंडिया को सौंप देंगे तो उसके साथ इंडिया के सारे सीक्रेट्स भी चले जाएंगे। शहजाद कहता है कि हमारे और इंडिया के बीच दोस्ती कायम रहनी चाहिए और जो भी काम करेंगे वो किसी को पता नहीं चलनी चाहिए। डिफेंस मिनिस्टर इंडिया के किसी ऑफिसर्स को फोन लगाते हैं और कहते हैं कि हमारे प्राइम मिनिस्टर 15 अगस्त को इंडिया जा रहे हैं और काम पूरा होने के बाद सारा इल्ज़ाम यासिन के ऊपर लगा दिया जाएगा। मतलब कि यहाँ कुछ बड़ा प्लानिंग हो रहा था जो पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर इंडिया को बदनाम करने की कोशिश में है और ये सब वो किस लिए कर रहे हैं ये आपको आगे चलकर पता चल ही जाएगा। इसके बाद सुहाना हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर्स के पेपर ले लेती है और उसे जेरोक्स करने लगती है। फिर वहां पर जेकब आता है और सुहाना से कहता है कि आपको अगर किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझे कह सकते हैं। सुहाना जेकब से बैकग्राउंड चेक करने के बारे में पूछती है कि अगर किसी का बैकग्राउंड चेक करना हो तो कैसे चेक करते हैं, क्योंकि ये काम एक्चुअली रॉ के ऑफिस में होता है और उनके पास एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिससे कि किसी का भी बैकग्राउंड चेक किया जाता है। जेकब बताता है कि ये गलत है और रॉ के प्रोटोकॉल में नहीं आता, लेकिन अगर आपको ज़रूरत है तो आप एप्लीकेशन कर सकती हैं, मैं खुद बैकग्राउंड चेक करवाकर आपको हैंड ओवर कर दूंगा। ये कहकर जेकब वहां से चला जाता है। अगले दिन सुहाना सारे हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर्स के पेपर लेकर नकुल से मिलने के लिए पहुंचती है। नकुल अपने और सुहाना की इंटीमेट वीडियो को पेन ड्राइव में उसे दे देता है। नकुल सारे पेपर्स लेकर वहां से जाने लगता है, लेकिन हम देखते हैं कि सुहाना पहले से ही हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर्स के पेपर में कुछ अदला बदली कर दी थी, लेकिन ये बात नकुल को नहीं पता। वो उन पेपर्स को ले जाकर वहां से चला जाता है, लेकिन चुपके से सुहाना नकुल के फिंगरप्रिंट्स फाइल में ले लेती है। जब वो वापस जा रही थी तब वो अपने ड्राइवर सलीम से मदद मांगती है। कहती है कि मुझे किसी के फिंगरप्रिंट को डाटाबेस से चेक करना है। सलीम पहले दिल्ली पुलिस में काम करता था, इसलिए सलीम सुहाना की मदद करने के लिए तैयार है। सुहाना अपने कुछ काम के लिए वापस इंडिया जा रही थी, तभी उसे नकुल का फोन आता है और उसे कहता है हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर्स के पेपर में अदला बदली की गई है, लेकिन मुझे जो चाहिए वो मुझे मिल गया। नकुल उसके फोन में एक फोटो भेजता है और ये वही फोटो है जब नकुल सुहाना को हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर्स के पेपर दे रहा था। नकुल कहता है तुमने मेरे बारे में पता करने की कोशिश की, इसीलिए तुमने अपने ड्राइवर को काम पे लगाया, लेकिन इसकी कोई ज़रूरत है नहीं। नकुल अपनी असलियत यहाँ पर बताता है और कहता है कि उसका असली नाम मोहम्मद हुमायूं अख्तर है और वो आईएसआई के लिए काम करता है। ये सुनकर सुहाना और ज़्यादा टेंशन में आ जाती है, क्योंकि अगर ये फ़ोटो लीक हो गई तो उसे देशद्रोही करार दे दिया जाएगा और साथ में उसकी फैमिली को भी काफ़ी बदनामी झेलनी पड़ेगी। हुमायूं एक और काम करने के लिए कहता है, बोलता है कि इस्लामाबाद एम्बेसी में काम कर रहे रॉ के एजेंट के नाम देने के लिए, और अगर वो ये काम 48 घंटे के अंदर नहीं करती है तो हुमायूं उसके पिता को मार डालेगा। सुहाना इंडिया जाती नहीं बल्कि एयरपोर्ट से वापस अपने घर आती है और सलीम से कहती है कि जो फिंगरप्रिंट के बारे में पता करने के लिए आपको कहा गया था उसका काम हो गया। ये सुनकर सलीम थोड़ा हैरान हो जाता है। घर पहुंचने के बाद सुहाना टेंशन में आ गई थी और वो अपने छत से अपनी जान देने की कोशिश करती है, लेकिन तभी उसके पिता का फोन आता है। वो अपनी बेटी से पूछते हैं कि तुमने अपने इंडिया की फ्लाइट छोड़ क्यों दी। सुहाना बहुत घबराई हुई थी और अपने पापा से कहती है कि आपने सही कहा था, इतनी कम उम्र में इतनी बड़ी पोस्ट में काम करना सबके बस की बात नहीं। सुहाना अपने काम में उलझती जा रही है, लेकिन उसके पिता उसे समझाते हैं काम जैसा भी हो, हमें जो काम दिया जाता है हमें वो किसी भी हालत में करना पड़ता है और हम पॉलिटिकल बैकग्राउंड से आते हैं, मुझे पता है कि तुम अपना काम अच्छी तरह से कर पाओगी। ये सुनकर सुहाना को थोड़ी हिम्मत आती है, फिर वो अपने काम में लग जाती है। सुहाना अपने ऑफिस आती है और रॉ ऑफिसर्स के कंप्यूटर में बैठकर नकुल के फिंगरप्रिंट्स के बारे में चेक करने लगती है। फिर वहाँ जेकब आता है और उसे देखकर सुहाना एक फाइल ढूंढने का नाटक करने लगती है। जेकब को लग रहा था कुछ तो गलत है, इसलिए वो हर समय सुहाना के ऊपर नजर रख रहा था। सुहाना अपने ऑफिस में आती है और अपने डाटाबेस से सारे रॉ ऑफिसर्स का नाम निकालने लगती है जो इस्लामाबाद के एम्बेसी में काम करते हैं। इधर Dhanraj external affairs minister Rawal से मिलता है और पाकिस्तान के रिश्तों के बारे में बात करता है और कहता है कि यासीन को उन लोगों ने अभी तक भारत नहीं भेजा है और इसके लिए एक बार पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर से बात करनी चाहिए। लेकिन रावल बताते हैं कि पहले मैं दिल्ली पुलिस में काम करता था, तब से मैं यासीन के पीछे पड़ा हुआ हूँ और जब तक यासीन इंडिया नहीं आता तब तक हम पाकिस्तान के ऊपर भरोसा नहीं कर सकते। इधर सारे रॉ ऑफिसर्स के नाम लिखकर सुहाना हुमायूं से मिलने के लिए चली जाती है और उसे सारे नाम एक पेपर में लिखकर दे देती है, लेकिन वो पेपर वो नीचे फेंक देती है और सुहाना हुमायूं को मारना चाहती थी, इसलिए वो उसके ऊपर हमला करने की कोशिश करती है। लेकिन हुमायूं बहुत चालाक था, वो अपने आप को डिफेंड कर लेता है और हुमायूं एक और काम बताता है, कहता है कि एक बार जामिया दरबार शरीफ जाना चाहता हूँ और इसके लिए मैंने वीजा के लिए अप्लाई भी किया, लेकिन इसको अप्रूव करने की जिम्मेदारी सुहाना को देता है। इधर रॉ चीफ संजीव को पता चलता है किसी ने आईएसआई वालों को हमारे एजेंट के बारे में इंफॉर्मेशन लीक किया है, जिसके चलते हमारे एजेंट्स को वहां से भागना पड़ा। लेकिन डिप्यूटी ऑफिसर कामत बताते हैं कि हमें उनका पता चल गया है जिसने ये इन्फॉर्मेशन लीक की है। इधर सुहाना अपने काम से तंग आ चुकी थी, इसलिए वो अपने जॉब से रिजाइन देना चाहती थी। तभी उसके घर में जेकब उसे मिलने के लिए आता है और कहता है मुझे पता है तुमने हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर्स के डॉक्यूमेंट्स लीक करवाए हैं और हमारे रॉ एजेंट्स के नाम भी तुमने ही लीक किए हैं। जेकब बताता है मुझे तुम्हारे ऊपर पहले से ही शक था। अब अपनी बंदूक निकालता है और उसे पूछता है, तुम किसके लिए काम करती हो? तभी एक स्नाइपर दूर से जैकब को गोली मार देती है और थोड़ी देर के बाद वहाँ पर हुमायूं अपने आदमियों के साथ आता है। जैकब की बॉडी को लेकर वो वहाँ से चला जाता है। अगले दिन सुहाना अपना रेजिग्नेशन लेटर तैयार करके अपने ऑफिस के लिए निकलती है, लेकिन तभी उसे मिलने के लिए कामत और संजीव आते हैं। वो लोग बताते हैं कि हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर्स के डॉक्यूमेंट्स और रॉ एजेंट के नाम लीक करने के पीछे रॉ एजेंट का हाथ है और जैकब की लाश एक गैस स्टेशन में पाई गई, यानी कि हुमायूं ने जैकब की लाश को गैस स्टेशन में ले जाकर जला दिया और इस सब के पीछे एक रॉ एजेंट का हाथ है जो कि सुहाना के ऑफिस में ही काम कर रहा है। इसीलिए वो दोनों चाहते हैं कि इस केस को सुहाना इन्वेस्टिगेट करे, क्योंकि किसी को भी शक नहीं होगा अगर सुहाना इस केस को इन्वेस्टिगेट करेगी। सुहाना बताती है कि इसके लिए मुझे हाई कमीशन काजी की परमिशन लेनी होगी। संजीव बताते हैं कि वो इसकी परमिशन दे चुके हैं और हमें लगता है रॉ एजेंट साबिन इन सब के पीछे हो सकता है, क्योंकि इसके पहले वो इस्लामाबाद में पोस्टेड था। इधर जैकब की मौत की खबर सुनकर सबीन बहुत ज्यादा उदास हो चुका था, क्योंकि जैकब को वो अपने भाई की तरह मानता था और उसे शक हो रहा था कि इसके पीछे सुहाना का हाथ है और अगर उसके खिलाफ उसे सबूत मिल जाएगा तो वो उसे छोड़ेगा नहीं। इधर सुहाना हुमायूं का इंडिया जाने का वीजा अप्रूव करने के लिए दे देती है। थोड़ी देर में हुमायूं अपना पासपोर्ट लेने के लिए एम्बेसी पहुंचता है और वहां उसे सुहाना देख लेती है। सुहाना उसका पीछा करने लगती है और हुमायूं एक होटल में जाकर किसी से मिलने के लिए आता है। सुहाना होटल के सामने आती है और चुपके से हुमायूं की फोटो ले लेती है। सुहाना फोटो में देखती है हुमायूं किसी और से नहीं बल्कि सलीम से मिलने के लिए आया है। ये देखकर सुहाना हैरान हो गई थी। उसे पता चलता है सलीम भी आईएसआई के लिए काम करता है। सुहाना तुरंत सलीम से मिलने के लिए उसके घर जाती है और उसके ऊपर हमला करने लगती है, लेकिन सलीम अपने आप को बचाने की कोशिश करता है और सुहाना को मारने की कोशिश करता है, लेकिन सुहाना सलीम को जोर से धक्का देती है, जिससे कि उसके पीठ पर एक कांच घुस जाता है, जिससे कि सलीम वहीं पर मर जाता है। लेकिन मरने से पहले वो वही बात कहता है कि वो इंडिया का नाम बदनाम करना चाहता है। सुहाना समझ गई थी कि ये लोग बहुत बड़ा कुछ प्लानिंग कर रहे हैं और शायद इसी के लिए हुमायूं इंडिया जाने वाला है और अब उसे किसी भी हालत में हुमायूं को रोकना होगा। सुहाना पूरे घर की तलाशी लेने लगती है और उसे वहां पर अपनी और नकुल के इंटीमेट वीडियो भी मिल जाते हैं और साथ में उसे ये भी पता चलता है कि सलीम पहले दिल्ली पुलिस में काम करता था, मगर वो असली में आईएसआई एजेंट था। लेकिन थोड़ी देर में सबीन वहां पर पहुंच जाता है क्योंकि उसे भी सुहाना के ऊपर शक था और उसके उसी ने जैकब को मारा और अब वो सलीम को भी मार चुकी है। लेकिन सुहाना समझाती है कि सलीम एक आईएसआई एजेंट है और उसने मुझे फंसाने की कोशिश की और उसे भी अपनी और नकुल के इंटीमेट वीडियोस दिखा देती है, जिसे देखकर सबीन सारे वीडियो और फोटोग्राफ्स को देखकर यकीन कर लेता है कि सुहाना बेकसूर है। यहाँ इन लोगों को ये पता चलता है कि डेप्यूटी रॉ ऑफिसर्स कामत भी आईएसआई के लिए काम करते हैं और वो भी इस समय मिले हुए हैं। सुहाना समझ जाती है कि ये लोग पंद्रह अगस्त के दिन कुछ बड़ा प्लान कर रहे हैं। सबीन बताता है कि हमें कामत को रंगे हाथों पकड़ना होगा, क्योंकि उसी ने हुमायूं को इंडिया भेजने में मदद की है और वो अभी फिलहाल दिल्ली में है, इसलिए हमें वापस इंडिया जाना होगा। हुमायूं इंडिया पहुंच जाता है और इधर सुहाना और सबीन भी इंडिया पहुंच जाते हैं। रॉ चीफ संजीव कामत के ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा होते हैं क्योंकि उसे पहले पता चल गया था सलीम मर चुका है और शायद सबीन ने उसे मारा है और उसे पकड़कर लाने के लिए कहता है। सबीन और सुहाना कामत के घर के बाहर छुपकर उसके ऊपर नजर रख रहे थे और एक वाईफाई कनेक्शन लेकर कामत किस किस से बात कर रहा था इन सब के बारे में उन लोगों को पता चल रहा था। सबीन बताता है कि सुहाना के बारे में उन लोगों को पता चल गया कि तुम यहाँ दिल्ली में हो और ये भी पता चल गया है कि हुमायूं यहाँ डेविड के नाम से रह रहा है। अगले दिन फिर से दोनों कामत के ऊपर नजर रख रहे थे। तभी कामत को एक फोन आता है जिसमें वो कहता है शेर है पंजाब को इक्कीस तोपों की सलामी दी जाएगी। सुहाना समझ रही थी ये लोग पंजाब के चीफ मिनिस्टर को मारने की प्लानिंग कर रहे हैं, लेकिन सबीन बताता है पाकिस्तान में शहजाद आलम को शेर पंजाब के नाम से बुलाया जाता है, यानी कि ये लोग पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहजाद आलम को मारने की प्लानिंग कर रहे हैं। और पंद्रह अगस्त के दिन हुमायूं जो कि इंडिया आ चुका है वो शहजाद आलम को मारने की कोशिश करेगा और आज पंद्रह अगस्त है, यानी कि हुमायूं आज ही शहजाद को मारने वाला है। सुहाना बताती है हुमायूं ने बताया था कि उसे जामिया दरबार शरीफ जाना है, यानी कि शहजाद जामिया दरबार जाने वाला है और वहीं पर वो उसे मार देगा। सबीन अपने सोर्स से पता चलता है सच में शहजाद प्राइम मिनिस्टर से मिलने के लिए जामी दरबार जा रहा था और उनके साथ फॉरेन मिनिस्टर रावल भी रहेंगे, यानी कि यहाँ सभी लोग मिले हुए हैं। रावल, सलीम और कामत तीनों पहले दिल्ली पुलिस में काम करते थे और अब आईएसआई के लिए काम करते हैं। ये लोग शहजाद को मारकर इंडिया को पूरे दुनिया में बदनाम करना चाहते हैं और अगर ऐसा होता है तो इंडिया और पाकिस्तान के बीच युद्ध शुरू हो जाएगा। दोनों जल्द से जल्द दरबार के लिए निकलते हैं। इधर कामत के फोन में एक मैसेज आता है और उसे बोला जाता है सुहाना के सारे फोटोज और वीडियोज लीक कर देने के लिए। जैसे वो फोटोज और वीडियोज को लीक करने की कोशिश करता है तुरंत उसके कंप्यूटर से सारे फोटोज और वीडियो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाते हैं क्योंकि सबीन ने उसके कंप्यूटर को हैक कर दिया था। कामत रावल को फोन करके बताता है कि उसके सारे फोटोज और वीडियोस डिलीट हो गए। रावल घबरा जाता है और वो पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर को फोन करके बताता है कि हमें यह मिशन फिलहाल के लिए बंद करना होगा क्योंकि मेरे पास सुहाना के खिलाफ अब कोई सबूत नहीं है। लेकिन फॉरेन मिनिस्टर धमकी देते हैं कि अगर आपने यह मिशन कंप्लीट नहीं की तो मैं यासिन मिर्जा को इंडिया भेज दूंगा। शहजाद दरबार पहुंच गया था और वहां पर सभी लोगों को अपने हाथों से खाना खिला रहा था। इधर सुहाना और सबीन दरबार पहुंच गए थे। सुहाना को पता चल जाता है कि हुमायूं कहाँ है, इसलिए वो उसका पीछा करके उसके लोकेशन तक पहुंच जाती है जहां हुमायूं शहजाद के ऊपर निशाना लगाने की कोशिश कर रहा था। सुहाना हुमायूं को रोकने की कोशिश करती है जिस कारण हुमायूं का निशाना चूक जाता है। हुमायूं गुस्से में आ जाता है और सुहाना के ऊपर वो हमला करता है, लेकिन सुहाना एक चाकू निकालकर हुमायूं के गर्दन पर वार कर देती है जिससे कि उसकी वहीं पर मौत हो जाती है। थोड़ी देर में वहां पर पुलिस भी आ गई थी और सबीन सुहाना को लेकर वहां से चला जाता है। सभी को पता चल गया था कि कामत और रावल इन सब के पीछे हैं और ये दोनों देश के असली गद्दार हैं, जिसके लिए इन दोनों को पकड़ लिया जाता है। सुहाना से मिलने के लिए उसके पिता धनराज आते हैं और सुहाना का ये काम देखकर वो अपनी बेटी के ऊपर काफ़ी प्राउड फील कर रहे थे, क्योंकि इस काम के लिए उसकी बेटी को ट्रेनिंग नहीं मिली, लेकिन फिर भी उसने बहुत अच्छी तरह से सब कुछ संभाल लिया। सुहाना अपने पिता को समझाती है कि मैंने ये काम आपकी और हमारी फैमिली की इज्जत बचाने के लिए की है, अगर मैं ऐसा नहीं करती तो मेरे साथ आपकी भी बहुत बदनामी होती। भारत के प्राइम मिनिस्टर सुहाना को फ़ोन करके शाबाशी देते हैं और बताते हैं कि रावल और कामत के ऊपर देशद्रोही का इल्ज़ाम लगाया गया है और आपने जो काम किया उसके लिए आपको मेडल मिलना चाहिए, लेकिन नेशनल सिक्योरिटी के कारण ये बात गुप्त रखी जाएगी। अभी वहाँ पर कुछ लोग सुहाना से पूछताछ के लिए आते हैं और ये देखकर धनराज वहाँ से कुछ देर के लिए चला जाता है। वहाँ उसे मिलने के लिए एक औरत आती है और सुहाना से ब्लैक कैट ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करती है। ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि कोवर्ट मिलिट्री यूनिट है और वो लोग गुप्त तरीके से काम करते हैं, जिससे कि उनके बारे में किसी को पता नहीं चलता। ये लोग सुहाना को ब्लैक कैट के साथ काम करने के लिए बोलते हैं और इसके लिए रॉ चीफ संजीव खुद सुहाना का नाम ब्लैक कैट को रिकमेंड किया है। और वो औरत बताती है कि हुमायूं की डेड बॉडी अब हमारे कब्जे में है और वो ये भी बताती है कि हुमायूं जुल्फिकर हुसैन नाम के आदमी के साथ काम करता है। जुल्फिकर वही आदमी है जो हुमायूं जैसे लड़के को कम उम्र से ही ट्रेनिंग देना शुरू कर देता है ताकि वो सारे गवर्नमेंट ऑफिस के सीक्रेट के बारे में जान सके और हम उसे पकड़ने की बहुत समय से कोशिश कर रहे थे और इसीलिए हम चाहते हैं कि तुम हमारे साथ काम करो। सुहाना उन लोगों के साथ काम करने के लिए मना कर देती है। सुहाना वहां से चली जाती है, लेकिन सबीन आकर उसे मिलता है और यहाँ हमें पता चलता है कि सबीन भी ब्लैक कैट के लिए काम कर रहा है और ये जानकर सुहाना हैरान हो गई थी। और इसी के साथ ये फिल्म यहीं पर एंड होती है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा comment करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को भी लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.